गाइस मैंने बहुत ट्राई किया बट एएमयू की वेबसाइट ओपन नहीं हो रही है। एएमयू एग्ज़ाम कंट्रोलर मेरे फ़ोन से नहीं हो रही है या मेरे डिवाइसेस से नहीं हो रही है, आई डोंट नो, बट बाकी सब कुछ ओपन हो रहा है। तो बट स्टिल वीडियो आपके लिए है, वो हम कैसे भी करके लेके आएंगे ही आएंगे। तो हम बात कर रहे थे एप्लीकेशन फॉर्म्स की कि एप्लीकेशन फॉर्म में आपको क्या क्या नेसेसरी आइटम्स चाहिए होंगे जो आपको पहले से ही तैयार रखनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, the entire application process for admission at AMU is online. सब कुछ आपको ऑनलाइन करना है, बस आप फिजिकली जब जाएंगे तभी जब आपकी क्लासेस स्टार्ट होंगी, including uploading of scan images, payment of fees and printing of confirmation page. Therefore candidates are not required to send any documents including confirmation page to the university through post, fax और बाय हैंड। ठीक है, यहाँ पे ये सबसे पहले चीज़ है। पहली और दूसरी बात ये कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म होगा तो किसी और तरीके से, किसी और मोड में एक्सेप्टेड नहीं किया जाएगा। और इसकी सारी जानकारी आपको A M U controller exams dot com पे ही मिलेगी, जो साइट अभी मुझसे ओपन नहीं हो रही है। अगर हम इंस्ट्रक्शंस की बात करें तो ये सब तो जब हम फॉर्म्स लाइव आएंगे और उसके बाद आपके लिए एक डिटेल वीडियो बनाएंगे ही कि क्या क्या नेसेसरी स्टेप्स होने चाहिए। अभी हम बात करते हैं कि आ, कुछ बेसिक चीज़ें जो चाहिए होंगी उसकी बात करते हैं। बाकी इसमें रिजर्वेशन भी होगा, आ, लेकिन उसका एक सेपरेट वीडियो हम बना सकते हैं आपके लिए। बेसिक नेसेसरी स्टेप्स में क्या होता है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है इन ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको करेक्ट और फंक्शनल ईमेल आईडी और पासवर्ड बनाना होगा, फर्स्ट थिंग फर्स्ट। फिर उसमें से आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। जब वो आप रजिस्ट्रेशन के लिए आप ईमेल और पासवर्ड कर लेंगे तब आपका एप्लीकेशन फॉर्म आपके पास आता है। तो उस एप्लीकेशन फॉर्म में ये कुछ बेसिक अपडेट प्रोफाइल हैं जो चाहिए होंगी, बेसिक प्रोफाइल डिटेल्स चाहिए होंगी। देखिए देखिए इसमें क्या क्या है, यूज़र नेम है, ईमेल आईडी है, नाम है आपका, ठीक है। कोशिश ये करिएगा कि यूज़र नेम और नाम एक ही रखिएगा, अलग अलग मत कीजिएगा। अल्टरनेट ईमेल आईडी भी होना चाहिए, आधार नंबर भी मांगता है आपसे, मदर्स नेम भी चाहिए, फादर्स नेम भी चाहिए, और इन दोनों ही मिसेस, मिस्टर, डॉक्टर, श्री, श्रीमती ये सब नहीं लगाना है। डेट ऑफ बर्थ चाहिए आपकी, क्रिश्चियन एरा में होनी चाहिए, और वही डेट ऑफ बर्थ जो बर्थ सर्टिफिकेट में हो, क्योंकि आपको इन केस वो सर्टिफिकेट लगाना हुआ तो, तो होना चाहिए वही से रख। ओके, जेंडर, मोबाइल नंबर, फिर एक अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी होता है, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस। अगर आपका एक ही एड्रेस है तो आप एक ही दीजिएगा।
नेशनैलिटी, रिलीजन और हॉस्टल एकोमोडेशन। उसमें ये पूछा जाएगा कि अगर आपको येस चाहिए या नो चाहिए, सिंपल, आपको हॉस्टल चाहिए या नहीं चाहिए। अगर आपको चाहिए तो आप हाँ का ये येस पे टिक कर दीजिएगा, नहीं चाहिए तो नो पे टिक कर दीजिएगा। तो ये सारी बेसिक डिटेल्स हैं जो कि आपको चाहिए होंगे at the time of application form के लिए, प्रोफाइल बनाने के लिए ये सब। अब इसकी करने के बाद यहाँ पे आते हैं अपलोडिंग्स पे कि क्या क्या अपलोड करना होगा आपको। Candidate should have a scanned copy of his her latest front facing good quality coloured photo with white background, signature and thumb impression. Thumb impression में सिर्फ लेफ्ट थंब इम्प्रेशन होना चाहिए और ये सब जेपीजी और जीपीजी फॉर्मेट में ही होना चाहिए। तो आपको क्या क्या चाहिए होगा, एक कलर्ड फ़ोटो चाहिए आपको, एक साइन चाहिए और एक थंब इम्प्रेशन चाहिए, वो भी सिर्फ लेफ्ट हैंड का। ये तीन चीज़ें आपको चाहिए चाहिए। तो कलर्ड फ़ोटोग्राफ, अगर आपके पास कोई न्यू फ़ोटोग्राफ नहीं है तो आप उसको ऑलरेडी प्रिंट के लिए डलवा दीजिए, बेटर होगा क्योंकि न्यू फोटोग्राफ ही मांगी जाती है, पुरानी दो तीन साल वाली नहीं चलती है। और याद रखिएगा कि वो फ़ोटो आपको at the time of entrance भी वही फ़ोटो चाहिए होगी, इन केस अगर वो मैच करते हैं तो। Candidates should not upload the photo, signature or thumb impression of any other person as any mismatch may result in cancellation of his her admission. ये तो बहुत ही बेसिक सी चीज़ है। Please note that the file extension names such as file name BMP, PNG, TIF are not acceptable. आपको सिर्फ JPG और JPEG में ही अपलोड करना है और इसका साइज़ ट्वेंटी के बी से टू हंड्रेड के बी के बीच ही होना चाहिए। जो भी आप तीनों चीज़ें अपलोड करेंगे, फ़ोटो और सिग्नेचर और थंब, उसका साइज़ ट्वेंटी के बी से टू हंड्रेड के बी के बीच होना चाहिए। Candidates will ensure to keep ten copies of the uploaded photo, क्योंकि ये सेम टाइम नीड होगी एडमिशन पे भी, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, आगे चलते हैं। अब स्पेशल कैटेगरीज जो होती हैं उनके लिए भी कुछ होता है। एलिजिबल कैंडिडेट्स में select an applicable special category if he she wishes to be considered for admission under that category, यानी कि general, S C, S T, O B C, ठीक है। uh, उसके बाद uh, भी डिसेबल कैंडिडेट्स के लिए, कैंडिडेट्स विद डिसेबिलिटीज़ के लिए भी होता है uh, अलग से रिजर्वेशन, तो उसके लिए भी आपको सर्टिफिकेट चाहिए होगा। तो यहाँ पे तीन ऐसे एक्स स्टेप्स होंगे, तीन कैटेगरी हैं फिलहाल फ़िलहाल। तो यहाँ पे हम अभी वो जनरल और एस सी एस सी वाली छोड़ देते हैं, ये वाली कैटेगरी की बात करें तो candidates have no right to be considered for admission under special category. It is noted that all such candidates will be required to produce necessary document proof and support of special categories. पहली है चाइल्ड ऑफ AMU एलुमनी, ठीक है, child of AMU employee और फिजिकली चैलेंज्ड, तीन तरह की इसमें कैटेगरी दी हुई है। AMU एलुमनी मतलब कि जो ऑलरेडी AMU में पढ़ चुके हैं, ठीक है, और एम्प्लॉय जो ऑलरेडी AMU के एम्प्लॉय हैं, फिजिकली चैलेंज्ड स्टूडेंट्स आपको पता ही है, तो इनका एक स्पेशल कैटेगरी का सर्टिफिकेट यहाँ पे लगेगा। डॉक्यूमेंट्स इनको क्या क्या अपलोड करने पड़ेंगे, scan copy of date of birth certificate of the candidates issued from municipal corporation, scan copy of marksheet और grade sheet of qualifying examination, scan copy of document under special category, ठीक है। तो तीन डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने हैं, तीन आपकी इमेजेस आपको लगानी है जिसमें आपका फ़ोटो हो गया, सिग्नेचर हो गया और थंब हो गया, और तीन डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं, बर्थ सर्टिफिकेट, आपका ग्रेड शीट, और अगर आप स्पेशल कैटेगरी में हैं तो स्पेशल कैटेगरी का सर्टिफिकेट। इसकी भी फाइल जेपीजी और जीपीजीई में ही होनी चाहिए और 200 KB से 2 MB के बीच में होनी चाहिए। अब यहाँ पर आ, किस क्लास के लिए अप्लाई करेंगे या फिर उसका पेमेंट प्रोसेस, वो सब तो हम बाद में बात कर सकते हैं इसकी। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए इन्फॉर्मेशन कुछ दी हुई है। Class for which applying, select the class first, six और 9th, ये सिर्फ तीनों के लिए है। यहाँ पे आप मतलब जो AMU स्कूल आता है वो इन तीनों के अंदर ही आता है। AMU स्कूल के अंदर क्लास 11th नहीं आता है। मीडियम आपको चूज़ करना होगा कि आपको इंग्लिश मीडियम चाहिए या उर्दू मीडियम चाहिए। कैटेगरी में जनरल और चाइल्ड ऑफ एनआरआई और फॉरेन नेशनल, ये तीन कैटेगरीज हैं, ठीक है। एस सी एस टी वाले शायद नहीं है, या जो एक बार एप्लीकेशन फॉर्म लाइव आ जाएगा तो उससे भी थोड़ा हमें क्लियर हो जाएगा, तो लेकिन यहाँ पे नहीं दिया हुआ है। क्वालिफाइंग एग्ज़ाम पास्ड, कौन सा एग्ज़ाम लास्ट पास किया था वो, ईयर ऑफ पासिंग ये बताना होगा। स्कूल लास्ट अटेंडेड, कौन सा स्कूल लास्ट अटेंड किया था, स्कूल का नाम। Preference of school, mention the names of the schools in order to preference in which the candidates applying for admission. अब देखिए यहाँ पे AMU के आई थिंक पाँच स्कूल हैं या पाँच या छः ऐसे कुछ स्कूल्स हैं, तो आप कौन से स्कूल में फ़र्स्ट प्रायोरिटी में अपना एडमिशन चाहते हैं, तो क्योंकि एक ही फॉर्म डलता है हम सबके लिए, तो अगर उस स्कूल में आपका नहीं हुआ तो सेकंड प्रायोरिटी पे कौन सा चाहिए आपको, थर्ड प्रायोरिटी पे, तो जिस भी प्रायोरिटी पे आपको जो सा स्कूल चाहिए आपको उसको लिस्ट डाउन करना है इस प्रेफरेंस ऑफ स्कूल के अंदर। फिर उसी मुताबिक जो आपके मार्क्स आएंगे एंट्रेंस टेस्ट के, उसके मुताबिक वो आपको उस कैटेगरी उस स्कूल में डाल देंगे जो आपने चूज़ किया होगा। तो जिसकी हाईएस्ट कट ऑफ जाएगी, अगर आपके हाईएस्ट कट ऑफ में से आते हैं तो आपको आपका फर्स्ट वाला स्कूल ही मिल जाएगा जो आपकी प्रायोरिटी पे था, उससे नीचे वाला मिल जाएगा अगर आपकी थोड़ी सी लो कट ऑफ होती है।
लाइक एवरेज कट ऑफ हुई तो उससे नीचे, और उससे भी नीचे गई आपकी कट ऑफ तो उससे भी नीचे वाला स्कूल जो आपने सेलेक्ट किया होगा उस हिसाब से मिल जाएगा। मतलब सब कुछ डिपेंड करता है कट ऑफ पे। आपको कट ऑफ हाईएस्ट लानी है और उस स्कूल में जितनी कट ऑफ आती है उतनी लानी है कि उस स्कूल के लिए आपको जितना एडमिशन के लिए कट ऑफ चाहिए होता है। आगे बात करें, ये सब के बाद आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर देना है। यहाँ पे देखिए, आप देख सकते हैं सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म। ये सब कुछ करने के बाद आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर देना है और उसके बाद जो होगा वो पेमेंट का ऑप्शन होगा। बट अभी ये सब आया नहीं है, एप्लीकेशन फॉर्म अभी लाइव नहीं हुए हैं, तो अभी इसका प्रैक्टिकल नहीं हो सकता है। जैसे कि मैंने पहले बताया कि विद इन अ वीक और फिफ्टीन डेज़ के अंदर आपके एप्लीकेशन फॉर्म लाइव हो सकते हैं, ऐसे आसार लग रहे हैं। हमें भी श्योरिटी अभी नहीं मिली है इस चीज़ की। उसके अलावा आप अपने special category certificate, birth certificate और ग्रेड शीट अगर आपके अभी तक नहीं ली है अपने स्कूल से तो वो ले लीजिए, बेटर होगा। और अपनी कलर्ड फ़ोटोग्राफ्स प्रिंट करवा लीजिए और अपनी थंब इम्प्रेशन और सिग्नेचर तो आप उसी टाइम ही कर सकते हैं, उससे पहले करने की ज़रूरत नहीं होगी। जब आप फॉर्म फिल कर रहे हो तब उससे पहले ही कर लीजिएगा और अपलोड कर दीजिएगा। बट अपनी फ़ाइल को पहले ही कंप्रेस्ड कर लीजिएगा अगर वो ज़्यादा जा रही हो। प्लीज़ चेक इट कि वो ज़्यादा ना जा रही हो। आपके फ़ोटो, साइन और थंब जो है वो टू हंड्रेड के बी से ऊपर नहीं जाना चाहिए, इट्स के बी। और जो आपकी ग्रे मार्कशीट है और आपका बर्थ सर्टिफिकेट है और आपका स्पेशल कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो टू एम बी से ऊपर नहीं जाना चाहिए और सब कुछ जे पी जे और जी पी जी फाइल में ही होना चाहिए। तो इट्स बेटर कि आप जब तक इंतज़ार कर रहे हैं अपने एप्लीकेशन फॉर्म्स लाइव होने का, तब तक आप ये काम अपना कर लीजिए। That was it for the video. Thank you.